आज मैं क्वीन एलिजाबेथ सेकंड की जन्म कुंडी लेके आया हूँ इनका जन्म 21 अप्रेल 1926 को हुआ और इनका जो मिर्तु 8 सेप्तमबर 2022 को इनकी सूर कुंडी की चर्चा करेंगे सूर कुंडी के बारे में क्योंकि सूर कहीं न कहीं जो है नित्त्त्य राज का कारक होते तो देखेंगे कि किस तरह से ग्रहों की दसाती सूर कुंडी के माध्यम से मेस रासी में सूर उच्च के बैटे थी लग मेस रासी के सूर हैं, उच्च के हैं और सूर ग्रहों के राजा हैं और उच्च के हैं अब देखिए उसमें चौती दिस्टी मंगल की भी पढ़ लई है अपने ही घर में मंगल की दिस्टी पढ़ लई है और बलवान कर दिये और मंगल भी देखिए उच्च के हैं मंगल उच्च के हैं और यहाँ पे गुरु बैठे हुए हैं और गुरु जो है मकर रासी पे नीच के होते हैं और सनी की तीसी दिस्टी मकर रासी पे पौड़ ली है तो गुरु का नीच भंग राज योग हो गया सनी के कारण अब देखिए मकर रासी के स्वामी सनी ब्रस्चिक रासी में मंगल की घर में और ब्रस्चिक रासी के स्वामी मंगल सनी की घर में एक दूसरे घर में रासी परिवर्तन होने के कारण भी जो है सनी और मंगल का रासी परिवर्तन हो रहा यहां पर गुरू का नीजभंग राजयोग हो रहा है साथ साथ देखिए गुरू जो है करकरासी पर उच्च के होते हैं करकरासी पर सौछेतरी चंदर्मा बैठें चंदर्मा की कारण भी उच्च के होते हैं तो यहां पर दसम भाव जो की राज का होगा सूर कुलिंग साथ तो मंगल भी उच्च के गुरू का नीजबंग राज योग और चंद्रमा की दस्टी और चंद्रमंगल योग धनलक्षमी के उपन रहा है और चंद्रमा स्वचेत्री तो ये एक खास होगे और देखेंगे तो और देखने पर ये देखिए राहु उच्च के हैं पराक्रम में राहु पराक्रम में और यहां पर देखिए केतु भी जो है भी उच्च के हैं धनुरासी में ये भी उच्च के हैं ये धर्म के स्थान में हैं ये भी उच्च के हैं यहां पर बुद्ध जो है बारे में भाव में नीशके हो रहे हैं और इस इंपॉर्टन देखिए सुक्र जो है धन भाव के सौमी लाव भाव में हैं सुक्र लाव के कारण धन की ब्रिद्धी यह काफी अच्छा यह तो इनकी कुनली काफी अद्बुद है और काफी अच्छे ग्रह हैं और इसकी मतलब काफी मतलब जो है ग्रहों की पोजिशन भी काफी अच्छी है और ग्रहों में जो है सभी ग्रह एक बुद्ध को छोड़ दिया जा तो सभी ग्रह क्या भी अच्छी पोजिशन में हैं और इस से लिए ये कुंडली काफी अद्वत होती है मतलब इस ट